जौनी लीवर ने अपने करियर में हमेशा फांस और दर्सकों को हसाया है वहाँ जहां भी जाते हैं वहाँ का महौल खुस्नुमा कर देते हैं लेकिन कि आप जानते हैं कि सब को खुश करने वाले जौनी की लाइफ में ऐसा समय आया था जब वा खुद को खत्म करना चाहते थे और इस दुनिया को छोड़ना चाहते थे वहाँ तो मरने के लिए ट्रेन के ट्रैक तक पहुंच गए थे लेकिन फिर एक वज़ा ने उन्हें यह बड़ा और गंदा कदम उठाने से रोग दिया पापा पीते थे शराब जानी ने यूट्यूबर रनवीर अलाबादिया के शो में बज़पन के मुश्किल दिनों के बारे में बताया कि बजपन में मुझे फैमली को देखना पड़ता था तो मैंने बहुत स्ट्रगल किया मैं कुछ काम करता था तो घर में खाना बनता था डैडी बहुत ड्रिंक करते थे और पीने के बाद उन्हें पता ही नहीं था कि वह क्या करते थे वो अपने दोस्तों के साथ निकल जाते थे काम पर नहीं जाते थे और दादा गिरी करते थे हम लोगों को डर लगता था कि मेरा बाप जिंदा आएगा की नहीं आत्महत्या करने गए जोनी ने आगे बताया कि 13 साल की उम्र में वह तरह परिशान हो गए थे कि उन्होंने आत्महत्या करने का सोच लिया था वह पोले कि मेरी अपने पापा से इतनी फ्रस्टेशन हो गई थी कि मैं रेलवेट ट्रैक पर जाकर लेट गया था लेकिन जैसे ही मैंने ट्रेन आती देखी तो मेरी आखों में मेरी तीन बहने आ गई बस इसी वज़ा से मैंने अपने कदम वाफिस ले लिये